नमस्कार दोस्तों भारत आप्लिकेशन की तरब से अपडेट इन्फरमेस्ट लेके आया हूँ भारत आप्लिकेशन पिलेश्टोर से अनलिस्ट हो चुका है कुछ टेकनिकल इसुस की बज़े से बट सुत्र के हिसाब से पता चल रहा है कि भारत option application फिर से list हो सकते हैं play store पे बट कब होगा वो date fixed नहीं है तो सबसे पहले अगर आप लोग अभी के time पे जाएंगे play store पे then search करेंगे भारत option application तो आपके सामने सभी result आ जाएगा लेकिन भारत option application आप लोगों को देखनों को नहीं मिलेगा totally unlist हो चुका है यानि delete हो चुका है और कब यहाँ पर fit से launch होगा इसका कोई update नहीं है बट मैं आप लोगों को बता दू like group के साथ कि मेरा भारत option application मैंने पहले ही install किया था जो कि मैंने uninstall नहीं किया था विसी जैसे मेरा device पे है तो सबसे पहले भारत option application को open करेंगे उसके बाद customer service पे चैट करेंगे तो customer service पे मैंने already एक message फेहले ही भेज दिया था जो कि अभी भी reply नहीं आ है तो अभी आ चुका है देख पाएंगे यहाँ पर मैंने लिखा था लिखा था वाई भारत option application is not available on play store तो यहाँ पर आप लोग देख पौगे एक link दिया गया है और इस link पे कहा गया है कि इस link से आप लोग जो है भारत option application को install कर सकते हैं और यह official link है और गईसे मैं बता दूं कि भारत option application भले ही प्लेस्टोर से अनल है और यह नहीं मिल रहा है किर से魔ट पर प्लेस्टोर पें लिस्ट हो सकते हैं लेकिन कभ होगा इसका कोई पका सब्सक्रा नहीं हो स्मूत्ली चल रहा है कोई ज्यादा Alleyy Su आदा करने का कोशिस्ट कर पकर नहीं तो उसका deposit नहीं हो रहा है यानि deposit करके जो बंदा ट्रेडिंग करेगा उसका deposit नहीं हो रहा है deposit का problem इवन अभी के time पर चल रहा है हाला कि इस topic के रूपर में पहले फिलिए वीडियो बना देता है क्योंकि काफी लोगों ने मुझे comment और डेडिय किया था वह आगे भी साइध हम लोगों को face करना पड़े क्योंकि यहां पर टेक्निकल इसूस बगरा जो चल रहा हो अग्दम मतलब बहुत ही खराब चल रहा है तो यहीं कुछ अपडेट था तो वीडियो का हम लोग एहीं पर एंट करते हैं आसकर तो वीडियो आप लोग को अच्छा लगोगा टाटा एंड वाइबर कुट्वाइब